अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन चपली कबाब की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड जूसी हमारे चपली कबाब बनकर तैयार होंगे और एकदम से बन जाएँगे, जितने आसान होंगे बनने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी चिकन चपली कबाब बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर हमने 300 ग्राम चिकन लिया है तो बोनलेस चिकन लेना है यहाँ पर और इसका हमने बारीक कीमा तैयार कर लिया है, अच्छी तरह से वॉश करके इसका हमने बारीक कीमा तैयार कर लिया है। और इसी के साथ यहाँ पर हमने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, जिसको हमने बिल्कुल बारीक फाइन चॉप किया था और इसका सारा पानी हमने निचोड़ देना है और प्याज ऐड कर दिया है। इसी के साथ हमने यहाँ पर वन टीस्पून लेना है हरी मिर्च का पेस्ट, ये हमने मोटा दरदरा हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है। और वन टीस्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे भुना कुटा ज़ीरा पाउडर और एक बड़ा चम्मच हम यहाँ पर ऐड करेंगे चने का सत्तू, यानी कि हमने भुने हुए चने को ग्राइंडर मशीन में पीस लिया था तो ये सत्तू बनकर तैयार हो गया है। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर हमने एक अंडा लिया था जिसको हमने तोड़ कर रख लिया था तो यहाँ पर एक अंडा ऐड कर देंगे। और इसी के साथ यहाँ पर हमने हरा धनिया बारीक काट कर रख लिया था तो हरा धनिया ऐड कर दिया है। और नमक हम यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे तो हमने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून नमक लिया है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। और इसी के साथ यहाँ पर हमने वन टीस्पून लिया है धनिया पाउडर और धनिया इसको हमने मिक्स कर देना है। और यहाँ पर हमने हाफ़ टी स्पून ली है कश्मीरी मिर्च का पाउडर। ये नॉर्मल तीखी होती है, ज़्यादा तीखापन नहीं होता। आप चाहे तो इसकी जगह चिल्ली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। तो सारे मसालों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है तो इसका हम कबाब बना लेंगे। तो हमने हाथों पर इस तरह से ऑयल लगा लिया है, पानी बिल्कुल भी नहीं लगाना, पानी लगाएँगे तो कबाब का बैटर जो है पतला हो जाएगा, कबाब अच्छी तरह से नहीं बनेंगे। तो ऑयल लगा लेना है हाथों पर और हमने इसके कबाब बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसी तरह से हमने कबाब सारे बना लेना है और इसको फिर हम सेफ फ्राई कर लेंगे। तो अब हम कबाब को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दो टेबल स्पून ऑयल लेना है और ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो यहाँ पर हम कबाब ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने एक कबाब ऐड कर देने हैं। तो सारे कबाब को इसी तरह से ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है क्योंकि मीडियम फ्लेम पर जो है कबाब अंदर तक सिक जाएँगे। तो गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है और कबाब भी हमने यहाँ पर सारे ऐड कर दिए हैं। तो देखिए इस तरह से जो हमारे एक साइड से कबाब जो है बहुत अच्छी तरह से सिक गए हैं। तो कबाब को हम यहाँ पर पलट देंगे और कबाब को जो है हमें बार बार अलटते पलटते ही रहना है, जिससे इनके दोनों साइड जो है अच्छी तरह से सिक जाएँगे। तो सारे कबाब को हमने यहाँ पर पलट देना है अच्छी तरह से। तो सारे कबाब जो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने पलट दिए हैं और इनको हल्का हल्का कबाब को जो हमें प्रेस कर देना है, जिसके अंदर एक्स्ट्रा पानी जो है कबाब के अंदर से वो निकल जाएगा और कबाब हमारे बहुत अच्छी तरह से सिक जाएँगे अंदर तक। तो इस तरह से कबाब को प्रेस कर देना है, जिससे सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। तो यहाँ पर कबाब जो है हमारे दोनों तरफ़ से जो है अच्छी तरह सिक गए हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारे कबाब यहाँ पर चपली कबाब बनकर तैयार हो गए हैं फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा जूसी और मज़ेदार चपली कबाब बने हैं।
तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। ये जितना खाने में टेस्टी है, उतना ही बनाने में आसान है। तो चपली कबाब आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को आप फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा और एक बार आप ये मज़ेदार से चपली कबाब बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लजीज हमारे चपली कबाब बनकर तैयार हो गए हैं। अंदर से बिल्कुल ज़्यादा जूसी और सॉफ्ट हमारे चपली कबाब बने हैं। तो जब फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे खड़े मसाले का चिकन स्टू की रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी बनकर तैयार होगा तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो स्टू बनाने के लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करना है। तो यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लेंगे, क्योंकि हमें स्टू खड़े मसाले का बनाना है तो हम सारे मसाले खड़े ही ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो तेज़पत्ता लिए हैं जिसको बीच में से तोड़ लिया था। वन टीस्पून ज़ीरा, दो दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, सात से आठ लौंग और सात से आठ सिया मिर्च। तो खड़े मसाले यहाँ पर ऐड कर दिए हमने और इनको अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ पर जो है हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं तो इनके ऊपर अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसी के साथ यहाँ पर हमने 500 ग्राम चिकन लिया है, जिसको हमने अच्छी तरह से वॉश करके सारा पानी इसका ड्राई कर दिया था। तो चिकन ऐड कर देते हैं यहाँ पर हम। तो यहाँ पर हमने चिकन ऐड कर दिया है और चिकन को हम अच्छी तरह से चला देंगे ऑयल के साथ ही, जिससे सारे मसाले में चिकन अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर चिकन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से इसको चिकन को हमें बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ यहाँ पर हमने एक अदरक को हमने बड़े टुकड़े को बारीक स्लाइस में काट लिया था और इसी के साथ यहाँ पर हमने दस से बारह लहसुन की कली ली है, जिसका हमने दो पीसेस बना लिए थे। तो यहाँ पर हमने छः तीखी वाली लाल मिर्च ली है तो यहाँ पर लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे और इसी के साथ यहाँ पर हम वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे और <clears throat> यहाँ पर हमने अच्छी तरह से सारे मसालों को मिला देना है, जिससे हमारे मसाले अच्छी तरह से चिकन में मिक्स हो जाएँगे। और चार से पाँच मिनट इसको और बनाएँगे अच्छी तरह से हम और गैस का फ्लेम हमें हाई ही रखना है। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से चार से पाँच मिनट हमने इसको बना लिया है और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक कप दही और गैस का फ्लेम है बिल्कुल लो कर देना है, क्योंकि दही डालते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए। लो फ्लेम पर जो है दही बिल्कुल भी नहीं फटेगी। हाई फ्लेम पर ऐड करेंगे तो दही फट जाएगा। तो इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है और लो फ्लेम पर ही हम दही को ऐड करेंगे। तो देखिए इसको अच्छी तरह से चला देंगे और ये अच्छी तरह से मिल जाएगा, फिर हम गैस का फ्लेम चला देंगे। तो यहाँ पर देखिए दो बड़े साइज़ के हमने टमाटर लिए थे, जिसके बड़े बड़े पीसेस बना लिए। तो यहाँ पर हमने टमाटर भी ऐड कर दिए हैं और इनको हम अच्छी तरह से चला देंगे और अच्छी तरह से बना लेंगे, जिससे हमारे टमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएँगे। और इसी के साथ यहाँ पर हमने तीन हरी मिर्च को इस तरह से दो पीसेस में काट लिया है। तो हरी मिर्च भी ऐड कर दी है यहाँ पर हमने। तो अब जो है यहाँ पर हमें सारे खड़े मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है और फिर हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम प्याज ली है और इसको इस तरह से बारीक रफली चॉप कर कर रख लिया था हमने और अच्छी तरह से धो लिया था इसको। तो प्याज को ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको यहाँ पर हम मिला देंगे प्याज को, जिससे सारे मसालों में प्याज अच्छी तरह से मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, प्याज को हमने अच्छी तरह से मिला दिया है और अच्छी तरह से इसको प्याज को हमने मिला दिया है और हम इसको 10 मिनट तक हाई फ्लेम पर बनाएँगे, जिससे प्याज जो है हमारी अच्छी तरह से भुन जाएगी। तो यहाँ पर 10 मिनट हो गए हैं और प्याज हमारी बहुत अच्छी तरह से भुन गई है और इसके ऊपर हल्का गुलाबी कलर भी आ गया है प्याज के ऊपर। तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर लेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐड करेंगे वन टीस्पून हल्दी। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है स्टू का तो हल्दी ज़रूर ऐड कीजिएगा। और इसी के साथ हम ऐड करेंगे पिसा हुआ धनिया पाउडर। तो यहाँ पर हमने वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया पाउडर ऐड किया है और सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला देंगे और इनको जो हम अच्छी तरह से भून लेंगे मसाले को, जिससे हमारे मसाले जो है अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए बहुत अच्छी तरह से जो है हमारे मसाले भुन गए हैं। तो अब हम इसको बनाने के लिए पानी ऐड करेंगे यहाँ पर हम। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो कप पानी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने दो कप पानी ऐड कर दिया है और इसको हम मीडियम फ्लेम पर बनाएँगे पंद्रह मिनट के लिए। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर छोड़ देना है। आप चाहे तो इसको प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। तीन सीटी हाई फ्लेम पर लगा लीजिएगा। ये तीन सीटी में बहुत अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट हो गए हैं और हमारा स्टू जो है अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब हम इसमें धनिया ऐड कर देंगे। तो धनिया ऐड करके हम पाँच मिनट और बनाएँगे। इससे गार्निश धनिया से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है स्टू का। और इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन हरी मिर्च को इस तरह से टू, दो स्लाइस में काट कर रख लिया था। तो हरी मिर्च भी ऐड कर दी है और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पर जो है स्टू हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है और खड़े मसाले का स्टू जो है हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर बनाइएगा ये चिकन स्टू। आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये मज़ेदार और डिलीशियस चिकन स्टू बनाकर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी चिकन स्टू बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन जहाँ की रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा लजीज और डिलीशियस बनकर तैयार होगा। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो चिकन जहाँ बनाने के लिए यहाँ पर हमने सात सौ ग्राम चिकन लिया है और चिकन को हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और उसका सारा पानी हमने यहाँ पर ड्राई कर दिया है। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पर हम वन टेबल स्पून ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और वन टीस्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और वन टीस्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे हल्दी और टू टेबल स्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे पिसा हुआ धनिया। तो यहाँ पर दो चम्मच हमने पिसा हुआ धनिया ऐड कर दिया है और इसी के साथ हम ऐड करेंगे वन टीस्पून कश्मीरी मिर्च और नमक हम यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे और वन टीस्पून हम यहाँ पर कश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे और सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिला देंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक कप दही। दही को हमें सबसे पहले फेंट लेना है क्योंकि इसमें लम्स नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। तो दही को हमने बहुत अच्छी तरह से फेंट लिया था। एक कप हमने यहाँ पर दही ऐड कर दी है और इसी के साथ हमने यहाँ पर आधा लेमन जूस ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने लेमन जूस भी ऐड कर दिया है और सभी मसालों को हम फिर से मिक्स कर देंगे और एक घंटे के लिए हम चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। तो चलिए इसका एक रोस्टेड मसाला तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसकी ग्रेवी बनाएँगे। तो ग्रेवी के लिए यहाँ पर हम दो बड़े साइज़ के हमने प्याज लिए हैं। प्याज को हमने रफली चॉप कर लिया था और इसी के साथ हम यहाँ पर चार हरी मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पर ऐड करेंगे हरा धनिया। और इसी के साथ हमने यहाँ पर दस से बारह काजू लिए हैं और काजू को हमने दो पीसेस में काट लिया था इस तरह से। तो इसकी हमें ग्रेवी तैयार कर लेनी है और हम इसका एक रोस्टेड मसाला भी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम रोस्टेड मसाला बनाने के लिए वन टेबल स्पून हमने लौंग और सिया मिर्च ली है और दो दालचीनी के टुकड़े लेंगे और पाँच हरी इलायची और दो चम्मच हम लेंगे सौंफ और इसी के साथ हम दो चम्मच लेंगे मोटा धनिया और इनको हम अच्छी तरह से रोस्टेड कर लेंगे, यानी भून लेंगे इनको, जिससे इनका कलर हल्का सा चेंज हो जाए और फिर हम इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से हमारा मसाला भुन गया है। तो अब हम इसका एक पाउडर बना लेंगे और देखिए तो इसका हम पाउडर तैयार कर लेंगे। तो चलिए हम चिकन बनाने की तैयारी स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है और इसी के साथ हम यहाँ पर एक दालचीनी का टुकड़ा और तीन हरी इलायची ऐड करेंगे। और चिकन का हमारा एक घंटा हो गया था मैरिनेट किए हुए तो अब हम यहाँ पर चिकन ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर हमें सारा चिकन ऐड कर देना है और अच्छी तरह से इसको हम मिला देंगे चिकन को, जिससे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए ऑयल के साथ ही। और इसको हम कवर करके 10 मिनट तक हाई फ्लेम पर बनाएँगे। यहाँ पर चिकन को हमने कवर कर दिया है तो इसको हम 10 मिनट तक बना लिया हमने हाई फ्लेम पर। तो देखिए दही ने बहुत अच्छा पानी छोड़ दिया है यहाँ पर और चिकन भी हमारा आधा कुक हो गया है। तो देखिए यहाँ पर 10 मिनट हो गए थे तो चिकन हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है। तो जो हमने यहाँ पर ग्रेवी बना कर रखी थी, हम वो ग्रेवी ऐड कर देंगे यहाँ पर प्याज और हरी मिर्ची जो हमने ग्रेवी बना कर रखी थी तो यहाँ पर हम ग्रेवी ऐड कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ग्रेवी ऐड कर देनी है और इसको हम अच्छी तरह से मिला देंगे ग्रेवी को भी। और देखिए अच्छी तरह से इसको मिला देना है ग्रेवी को यहाँ पर हमें, जिससे सारे चिकन में जो ग्रेवी अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। और 10 मिनट तक इसको हम फिर बनाएँगे हाई फ्लेम पर कवर करके। तो यहाँ पर हमने चिकन को अच्छी तरह से मिला दिया है और 10 मिनट तक हम फिर बनाएँगे हाई फ्लेम पर इसको कवर करके, जिससे चिकन जो है हमारा अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं और चिकन जो है हमारा बहुत अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो देखिए 10 मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं चिकन को। तो यहाँ पर देखिए चिकन जो है हमारा अच्छी तरह से कुक हो गया है 10 मिनट हो गए हैं। तो अब इसको हमें भून लेना है, जिससे इसके ऊपर अच्छा सा ऑयल सेपरेट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से भुनने लगा है तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम वन टीस्पून ऐड करेंगे ब्लैक ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पर हमने गरम मसाला भी ऐड कर दिया है और सारे मसालों को हम अच्छी तरह से मिला देंगे और इनको पाँच मिनट और बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और मसाला हमारा अच्छी तरह से मिल गए हैं चिकन में। तो देखिए अच्छी तरह से ऑयल भी इसका सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे one two tablespoon fresh cream. अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप अमूल क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने टू टेबल स्पून ऐड कर दी है फ्रेश क्रीम। तो इसको भी अच्छी तरह से मिला देंगे और दो से तीन मिनट और बनाएँगे, जिससे क्रीम का फ्लेवर अच्छी तरह से चिकन में आ जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो चिकन को यहाँ अच्छी तरह से दो तीन मिनट हो गए हैं बनते हुए। तो अब हम इसमें दो तीन हरी मिर्च ऐड कर देंगे काट कर बीच में से। तो यहाँ पर हमने दो से तीन मिनट हरी मिर्च ऐड कर दी है और थोड़ा सा हम यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर देंगे गार्निश करने के लिए और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और दो से तीन मिनट और बना लेंगे जिसका इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा चिकन के साथ ही। और हमारा जो है चिकन जहाँपनाह बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लजीज हमारा चिकन जहाँपनाह बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये मज़ेदार से डिश बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तभी कुछ अलग से खाने का मन हो तो चिकन जहाँ बना के रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा लजीज और जूसी चिकन हमारा बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन हरियाली की रेसिपी। ये बहुत ही मज़ेदार और टेम्पटिंग बनकर तैयार होगा। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा लजीज चिकन हमारा बनकर तैयार होगा। तो चलिए इसको बनाने की तैयारी स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 700 ग्राम चिकन लिया है और चिकन को हमने अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है। तो सबसे पहले हम चिकन का हरा मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ग्रीन मसाला बनाने के लिए एक मुट्ठी हमने यहाँ पर हरा धनिया लिया है और एक मुट्ठी हमने यहाँ पर लिया है पुदीना और इसी के साथ हमने यहाँ पर ली है पाँच से छः हरे मिर्च। तो इसका हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो चिकन मैरिनेट करने के लिए यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच दही ऐड किया है और दही को हमने सबसे पहले अच्छी तरह से फेंट लिया था, इसमें बिल्कुल भी लंप नहीं है। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसके साथ हमने यहाँ पर जो मसाला बनाकर तैयार किया था, हम वो मसाला ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने ग्रीन मसाला भी ऐड कर दिया है और अब हम वन टीस्पून ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर, यानी ब्लैक पेपर पाउडर। और इसी के साथ हम यहाँ पर नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हम हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग। और सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिला देंगे और मिलाकर हम चिकन को एक घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेट करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक घंटे के लिए रख दिया हमने चिकन और अब हम इसकी ग्रेवी बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है और इसी के साथ हम यहाँ पर तेज़, दो तेज़ पत्ते ऐड करेंगे, दो दालचीनी के टुकड़े और एक बड़ी इलायची। तो खड़े मसाले हमारे भुन गए हैं। तो यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिनको हमने बारीक चॉप कर लिया था। तो प्याज ऐड कर दिया है। आप चाहे तो प्याज का ग्रेवी भी बनाकर ऐड कर सकते हैं। तो प्याज को हमें तीन से चार मिनट बनाना है जिससे इसका हल्का कलर चेंज हो जाए। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं और प्याज का हमारा कलर अच्छी तरह से चेंज हो गया है, यानी गुलाबी कलर सा हो गया है। इतना ही हमें प्याज को भूनना है। तो अब हम चिकन को भी हमारे एक घंटा हो गया है तो यहाँ पर हम चिकन ऐड कर देंगे। यहाँ पर चिकन को हमारे मैरिनेट किया हुआ एक घंटा पूरा हो गया था तो यहाँ पर हम चिकन को ऐड कर देंगे और जो मसाला लगा रह गया था बर्तन के ऊपर, वो भी हम अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे और चिकन को हम अच्छी तरह से मिला देंगे प्याज और ऑयल के साथ ही, जिससे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चिकन को अच्छी तरह से मिला देना है और चिकन को हमने मिला दिया। अब हम इसको 10 मिनट तक पकाएँगे कवर करके, जिससे अच्छी तरह से भुन जाए।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स दस मिनट हो गए हैं और चिकन जो है हमारा अच्छी तरह से भुन गया है और हमने दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बनाया था इसको। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम ऐड करेंगे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ वन टीस्पून यहाँ जाएगा ब्लैक पेपर पाउडर और यहाँ पर नमक ऐड करेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ सारे मसाले मिला देंगे और इसको हम पकाने के लिए यहाँ पर हम पा, पानी ऐड करेंगे। एक से डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। एक से डेढ़ कप पानी में जो है अच्छी तरह से कुक हो जाएगा चिकन हमारा। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप पानी ऐड किया है और इसको हम अच्छी तरह से चलाकर और इसको कवर कर देंगे। दस मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाएँगे, जिससे जो है हमारा चिकन अच्छी तरह से कुक हो जाएगा और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गए हैं और चिकन जो है हमारा अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो चलिए इसको भून लेते हैं अच्छी तरह से यहाँ पर हम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दस मिनट के बाद हमने चिकन चेक किया है, बहुत अच्छी तरह से हमारा कुक हो गया है चिकन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हमने दस से बारह काजू लिए हैं, तो काजू का हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, काजू का पेस्ट बनाकर हम ऐड कर देंगे चिकन के ऊपर। तो यहाँ पर हमने काजू का पेस्ट ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और पाँच मिनट तक और बनाएँगे। और हमें मीडियम फ्लेम पर ही बनाना है काजू का पेस्ट ऐड करने के बाद, क्योंकि काजू की ग्रेवी बहुत जल्दी बर्तन पर लग जाती है, इसलिए लगातार इसको चलाते रहना है और पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ही बनाना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं और काजू का पेस्ट जो है बहुत अच्छी तरह से मसाले में मिक्स हो गया है और बहुत अच्छा टेस्ट आ गया है यहाँ पर। तो अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे टू टेबल स्पून फ्रेश क्रीम। तो ये ताज़ा क्रीम है, दूध का उतरा हुआ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप मार्केट से अमूल क्रीम भी वाला या अमूल क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से चला देंगे और तीन से चार मिनट और बनाएँगे जिससे इसका फ्लेवर अच्छी तरह से चिकन में आ जाए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से चला दिया है हमने और बहुत ही मज़ेदार हमारा चिकन हरियाली बनकर तैयार हो गया है। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये मज़ेदार और लजीज चिकन बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को फॉलो कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन कटलेट की रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेंगे तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर हमने 300 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। चिकन को हमने अच्छी तरह से धोकर वॉश कर लिया है। तो सबसे पहले हमें चिकन को बॉईल कर लेना है। तो यहाँ पर हम एक पैन में चिकन ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे, जिससे जो है हमारा चिकन अच्छी तरह से कुक हो जाएगा, यानी बॉईल हो जाएगा। तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। तो वन टीस्पून हम यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और वन टीस्पून हम यहाँ पर गरम मसाला ऐड करेंगे और यहाँ पर हम नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे और इसको हम कवर करके हाई फ्लेम पर बना लेंगे और वन टीस्पून यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे।
और इसको हम कवर कर कर हाई फ्लेम पर बनाएँगे दस मिनट के लिए, जिससे हमारा चिकन जो है अच्छी तरह से कुक हो जाएगा और इसका सारा पानी भी ख़त्म हो जाए, तब तक हम इसको बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं और चिकन का पानी जो है बहुत अच्छी तरह से खुशक हो गया है, यानी चिकन भी हमारा बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। तो इसको हम चिकन को शेड कर लेते हैं, यानी इसके हम बोटियाँ तोड़ लेते हैं, क्योंकि चिकन के हम कबाब बनाएँगे, कटलेट तैयार करेंगे तो इसलिए हम चिकन की बोटियाँ तोड़कर तैयार कर लेते हैं। तो चिकन हमारा बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो गया है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हुआ है चिकन हमारा दस मिनट के अंदर अंदर। तो देखिए चिकन को इस तरह से हम तोड़ लेते हैं इसकी बोटियाँ। तो यहाँ पर चिकन की बोटियाँ हमें अच्छी तरह तोड़ लेनी है। तो इसके लिए हम और मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में हम वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। अमूल बटर की टिक्की ऐड करेंगे यहाँ पर हम। तो देखिए फ्रेंड्स, बटर हमारा मेल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने देखिए फ्रेंड्स, बटर हमारा मेल्ट हो गया है। तो यहाँ पर हमने एक शिमला मिर्च लिया है, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है शिमला मिर्च को। और इसी के साथ हमने यहाँ पर बीन्स की फली ली है। तो यहाँ पर हमने पचास ग्राम बीन्स की फली ली थी। तो हमने इसको बारीक काट लिया था बीन्स की फली को तो बीन्स की भी ऐड कर दी है। और इसी के साथ हमने यहाँ पर एक गाजर लिया था तो गाजर को भी हमने बारीक चॉप कर लिया है। तो गाजर भी ऐड कर देते हैं और अच्छी तरह से हम इसको दस मिनट तक हाई फ्लेम पर बनाएँगे, जिससे वेजिटेबल्स जो है अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएँगे और एक हल्का सा इसके अंदर क्रंच रह जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं और वेजिटेबल्स जो है हमारे अच्छी तरह से हो गई हैं तैयार। तो इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के आलू को बॉईल कर लिया था और आलू को अच्छी तरह से हमने यहाँ पर मैश कर लिया था। तो यहाँ पर हम आलू भी ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको वेजिटेबल्स के साथ मिला देंगे, जिससे ये अच्छी तरह से मिल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अच्छी तरह से मिला दी है आलू को, वेजिटेबल्स के साथ मिला दिया है और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। लो फ्लेम पर जो है अच्छी तरह से मिल जाएँगे और बिल्कुल भी लगेंगे नहीं। तो इसी के साथ हमने जो चिकन शेड कर कर रखा था, चिकन को ऐड कर देते हैं और अच्छी तरह से मिला देते हैं इसको यहाँ पर हम। तो देखिए चिकन को अच्छी तरह से यहाँ पर मिला देना है और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पर ही इसका हम चिकन कटलेट्स का डो हम तैयार कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए अच्छी तरह से मिल गए हैं। तो इसमें हम कुछ यहाँ पर मसाले ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से तैयार हो गया है। तो यहाँ पर हम कुछ मसाले तैयार करेंगे, इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम दो चम्मच यहाँ पर मैदा ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो वेजिटेबल्स के साथ भी मैदा ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच मैदा ऐड कर दिया है और इसको भी हम अच्छी तरह से चला देंगे और गैस का लो फ्लेम पर हम इसको बना लेंगे पाँच मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और मैदा जो है हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और बन भी गया है। तो इसी के साथ हम कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर वन टीस्पून हमने चिली फ्लेक्स ऐड किए हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं तो चिली फ्लेक्स आप अवॉइड भी कर सकते हैं और इसकी जगह आप दखनी मिर्च का पाउडर ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है और एक चम्मच हमने गरम मसाला ऐड किया है यहाँ पर। और इसी के साथ हमने यहाँ पर नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। तो सभी को मसाले को हम अच्छी तरह से मिला देंगे और इसको पाँच मिनट तक और बनाएँगे और पाँच मिनट बना के इसको फिर हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं और अब गैस का फ्लेम हमें बंद कर देना है और इसको हम रख देते हैं पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए और फिर हम इसके कटलेट तैयार कर लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा धनिया भी ऐड कर देते हैं, हरा धनिया। और हरा धनिया ऐड करके भी अच्छी तरह से मिला देंगे इसको हम। और गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है क्योंकि इसको हमें ठंडा होने देना है, तभी इसको हम कटलेट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कटलेट्स का डो जो है अच्छी तरह से तैयार हो गया, नहीं ठंडा हो गया है तो इसका हम कटलेट बना लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें कटलेट का मिक्सचर लेना है और इस तरह से इसको हमें लंबा सा, हल्का सा लंबा शेप देना है। आप चाहे तो गोल शेप भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने हल्का सा लंबा शेप दिया है, देखिए इस तरह से। और हमें ज़्यादा मोटे नहीं बनाने, सिर्फ़ मीडियम ही रखने हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसके कटलेट तैयार कर लेने हैं सारे। तो यहाँ पर फिर इसी तरह से हमें सारे कटलेट बना लेने हैं। तो यहाँ पर हमने सारे कटलेट बनाकर रख लिए हैं। तो चलिए इसको हम तैयार कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने सिवाई ली है, बारीक वाली, ज़ीरो नंबर की सिवाई आती है। और इसको हमने अच्छी तरह तोड़ लिया है, बहुत बारीक बारीक तोड़ लिया है इसको हमने। और इसी के साथ हमने यहाँ पर एक अंडा लिया है और अंडे को हम फेंट लेंगे। अच्छी तरह से अंडे को हमें फेंट लेना है और फिर हम इसके कटलेट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अंडे को हम हमने कटलेट को डिप कर लेना है इस तरह से। तो कटलेट को हमने यहाँ पर अंडे में डिप करना है और फिर हमें सिवई में इस तरह से डिप कर लेना है। इसके ऊपर हमें अच्छी तरह से सिवई की कोटिंग कर लेनी है। देखिए इसी तरह इसी तरह से हमने सारा कोट कर लिया है सिवई कटलेट्स के ऊपर। इसी तरह से हमें सारे कटलेट्स तैयार कर लेने हैं। और इसी के साथ हमने एक साइड ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था। तो देखिए यहाँ पर ऑयल को हमें मीडियम फ्लेम रखना है। ऑयल का हमें यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर ही जो है कटलेट हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो जाएँगे, क्योंकि हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें सारे कटलेट्स ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इनको फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए। तो देखिए एक साइड से ही अच्छी तरह से हो गए हैं तो इसको पलट देते हैं यहाँ पर। कटलेट्स को हम पलट देंगे, बहुत आसानी से पलट जाएँगे ये। तो देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया है, बिल्कुल गोल्डन कलर आया है कटलेट्स के ऊपर। तो देखिए इसी तरह से हमें इस साइड से फ्राई कर लेना है।
फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेंगे। रमज़ान स्पेशल के लिए बहुत अच्छी डिश है ये। रमज़ान का महीना चल रहा है तो ये एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। चिकन कटलेट्स बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और यमी बनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से ये फ्राई हो गए हैं तो इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। और बहुत अच्छा सा कलर आ गया है चिकन कटलेट्स के ऊपर। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है, प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये चिकन कटलेट्स की रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और यम्मी बनेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा और एक बार आप चिकन कटलेट्स बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन महारानी की रेसिपी। ये एक मुगलई डिश है और बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेम्पटिंग बनेगी। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी हमारा चिकन महारानी बनकर तैयार होगा। तो चलिए इसको बनाने की तैयारी स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक किलोग्राम चिकन लिया है और चिकन का हमने इस तरह से बड़े पीसेस लिए हैं और इसमें हम इस तरह से कट लगा देंगे जो बड़े पीसेस हैं। तो हमें सबसे पहले चिकन को मैरिनेट कर लेना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच दही। दही को हमने फेंट लिया है और इसी के साथ हम यहाँ पर दो चम्मच ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर हम आधा नींबू लेंगे और आधा नींबू का हम यहाँ पर रस ऐड कर देंगे। और इसी के साथ हम यहाँ पर वन टीस्पून लेंगे काली मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप दखनी मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ हम वन टीस्पून यहाँ पर गरम मसाला लेना है। और इसी के साथ हम यहाँ पर नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। और सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे चिकन के साथ ही। और चिकन को मैरिनेट करके आधे घंटे के लिए रख देना है। और इसका हम एक मसाला तैयार कर लेते हैं चिकन महारानी का। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा चम्मच लेना है सौंफ। और इसी के साथ हमें एक चम्मच लेना है मोटा धनिया। और पाँच हम यहाँ पर लेंगे हरी इलायची। और इसी के साथ हम यहाँ पर लेंगे दो तीन जवित्री के टुकड़े और एक बड़ी इलायची। दो तीन जवित्री के टुकड़े लेने हैं यहाँ पर हमें। और इसी के साथ हम यहाँ पर छः से सात यहाँ पर हम कश्मीरी मिर्च लेंगे लाल वाली। तो इनको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है हमें मसालों को, जिससे इनके ऊपर एक अच्छा सा क्रंच आ जाए और इनके खुशबूदार मसाले हमारे बनकर तैयार हो जाए। तो इनको अच्छी तरह चला दिया है देखिए, और हमारे मसाले बहुत अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। तो इसका हम एक मोटा दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। हमें ज़्यादा बारीक नहीं बनाना, दरदरा पाउडर बनाना है इनका। तो सभी मसालों को हम पीस लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर दरदर दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। और इसी के साथ हमने यहाँ पर 10 से 12 काजू लिए हैं और यहाँ पर हमने बारह तेरह भीगे हुए बादाम लिए हैं, जिसका छिलका हमने उतार दिया था। और तीन हमने यहाँ पर हरी मिर्च ली है और हमें इनका एक पेस्ट बना लेना है।
तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑयल हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है और इसी के साथ हमने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, जो हमने इस तरह से बारीक चॉप कर लिए थे प्याज को। तो प्याज ऐड कर देते हैं और प्याज को हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। प्याज को हमें फ्राई नहीं करना, सिर्फ़ हल्का गोल्डन कलर आ जाए तब तक ही बनाएँगे इसको। तो देखिए प्याज के ऊपर कलर आना स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स, हल्का सा सुनहरा सा कलर आना स्टार्ट हो गया है प्याज के ऊपर। तो इसमें हम चिकन ऐड कर देते हैं यहाँ पर। प्याज हमारी बहुत अच्छी तरह तैयार हो गई है। देखिए हल्का गुलाबी कलर सा आ गया है प्याज के ऊपर, इतना ही हमें पकाना है प्याज को। तो अब हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने चिकन ऐड कर देना है और चिकन को हम अच्छी तरह से चला देंगे, मिक्स कर देंगे चिकन को। और पाँच मिनट तक हम हाई फ्लेम पर ही बनाएँगे चिकन को, जब तक कि चिकन सारा पानी अपना बिल्कुल भी ना छोड़ दे। तो दही भी है इसमें फिटी हुई तो हमारा चिकन जो है बहुत अच्छी तरह से पानी छोड़ देगा और बिल्कुल भी हमें पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इसको हमने अच्छी अच्छी तरह चला दिया है और पाँच मिनट हो गए हैं चिकन को हमारे बनते हुए और अब हम इसको कवर कर कर रख देंगे, जिससे हमारा चिकन जो है अच्छी तरह से कुक हो जाएगा पंद्रह मिनट के लिए। देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट बाद हमने अपना चिकन देखा है तो यहाँ पर चिकन हमारा लगभग कुक हो गया है बनकर। तो हम इसको पाँच मिनट और बनाएँगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पाँच मिनट हो गए हैं देखिए। और अब हमने जो काजू बादाम का पेस्ट बनाकर ऐड रखा था, हम वो ऐड कर देंगे यहाँ पर। तो देखिए हमने काजू बादाम का पेस्ट भी ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और हम मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट और बनाएँगे जिससे इसका फ्लेवर अच्छी तरह से चिकन में आ जाए। तो देखिए पाँच मिनट हमें मीडियम फ्लेम पर बनाना है और अच्छी तरह चला देंगे जिससे इसका ऑयल भी अच्छी तरह से सेपरेट हो जाएगा। तो पाँच मिनट हो गए फ्रेंड्स देखिए, और हल्का हल्का ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है क्योंकि इसमें काजू होता है तो इसमें लगने के चांसेस हो जाते हैं। तो इसी के साथ हमने यहाँ पर जो मसाला तैयार किया था, वो हम मसाला ऐड कर देंगे। तो गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है और मसाला को हम अच्छी तरह से मिला देंगे और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे लगातार, जिससे मसाला बिल्कुल भी ना लगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने 10 मिनट लो फ्लेम पर बनाया है और चिकन ने हमारा सारा ऑयल सेपरेट कर देना स्टार्ट कर दिया है और चिकन भी हमारा लगभग बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम यहाँ पर दो चम्मच ऐड करेंगे ताज़ा क्रीम, यानी फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे यहाँ पर हम दो चम्मच। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने क्रीम ऐड कर दी है और इस फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी चिकन बनकर तैयार होगा हमारा। तो इसमें क्रीम ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और लो फ्लेम पर हम इसको पाँच मिनट और बनाएँगे, जिससे इसका फ्लेवर, क्रीम का फ्लेवर अच्छी तरह से चिकन में आ जाए।
तो यहाँ पर अच्छी तरह इसको मिला दिया है चिकन में हमने और पाँच मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पर बनाएँगे और लो फ्लेम पर जो है बहुत अच्छी तरह चिकन हमारा बन जाएगा और बिल्कुल भी नीचे नहीं लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं और चिकन क्रीम हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो इसमें हम यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ा हम यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर देंगे गार्निश करने के लिए। देखिए यहाँ पर हमने चार हरी मिर्च को ऐड कर दिया है। आप चाहे तो हरी मिर्च को बीच में से काट कर भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा हमने यहाँ पर गार्निश करने के लिए हरा धनिया ऐड कर दिया है। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। आप चाहे तो यहाँ पर कस्तूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा चिकन महारानी बनकर तैयार हो गया है। मुगलई डिश चिकन महारानी की बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग और लजीज हमारी डिश बनकर तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा क्रीमी चिकन बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और एक बार आप ये क्रीमी चिकन बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब बना है।